Hello welcome you all. आज है 22 जून और आप सभी के लिए फिर से एक इंपॉर्टेंट वीडियो। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं ADANI POWER LIMITED के बारे में। तो इसकी डिलिस्टिंग प्राइस आ चुकी है और कंपनी ने ये कब अप्रूव भी कर दिया था, तो इसके बारे में मैं आपको बताने जा रहा हूँ इसकी कंप्लीट इंफॉर्मेशन कि अब इसमें हमारे को क्या करना चाहिए, होल्ड करें, सेल करें या फिर बाय भी कर लें। तो चलते हैं इसकी इन्फॉर्मेशन में। उससे पहले मैं चाहूँगा चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें एंड कमेंट सेक्शंस में आप अपनी क्वेरीज भी रख सकते हैं। तो दोस्तों इसकी कंप्लीट इन्फॉर्मेशन आपके सामने मैं ला चुका हूं, जहां ADANI POWER LIMITED ने फाइनलाइज किया है कि इनकी डिलिस्टिंग प्राइस जो इक्विटी शेयर्स की होगी वो प्राइस हो गए thirty three rupees eighty two पैसा। मतलब अगर हम फ्राइडे की बात करें तो ये थर्टी एट रुपीज़ पे था, आज भी आज वो लगभग वहीं पे है और आज के प्राइस के हिसाब से भी ये दस परसेंट सस्ते पे डीलिस्ट होने की कंपनी कहीं ना कहीं बात कर रही है और ये इन्फॉर्म कर रही है एक्सचेंज को आज के दिन कि इनका डीलिस्टिंग का जो प्रपोजल था वो मई 29 को ही अप्रूव्ड हो चुका था इनकी बोर्ड ऑफ मीटिंग में। पर भैया अगर मई 29 को ये अप्रूव हो गया था तो आज के दिन क्यों बता रहे हो, इतना लेट क्यों बता रहे हो? सबसे पहले तो क्वेश्चन ये एनएसई को उल्टा है और बीएसई को इनसे ये पूछना चाहिए कि इतना पहले इन्होंने डीलिस्टिंग अपने बोर्ड ऑफ डायरेक्टर में इनके अप्रूवल वाले हो गए और जब शेयर का प्राइस ऊपर बढ़ गया तो ये अब ये सस्ते में बता रहे हैं, वो भी लगभग दस परसेंट, दस परसेंट बहुत ज़्यादा होता है, thirty three rupees eighty two पैसे। अब कई ने तो इसको इसके हाई लेवल्स पे वो क्या करेंगे, तो उनको अगर इससे बेस्ट प्राइस मिला तो पहले निकलने की कोशिश करते। तो अब ये अप्रूवल दे रहे हैं तो इस पर भी हम बात कर लेते हैं कि इनके तो अप्रूवल हो चुका है। आ, जो बोर्ड ऑफ मीटिंग हुई इनकी, जिसमें अदानी प्रॉपर्टीज़ प्राइवेट लिमिटेड का प्रपोजल था कि आइदर और टुगेदर और अदर मेंबर्स ऑफ जो प्रमोटर है ग्रुप के, उनकी भी डीलिस्टिंग होने की शेयर में कहीं ना कहीं आ, वो आ चुकी है, मतलब कि वोटिंग आ चुकी है, क्योंकि इन्होंने जो डीलिस्टिंग का तरीका अपनाया है इसके अप्रूवल के लिए, अगर हम उसमें देखें कि इन्होंने अपनी सारी इन्फॉर्मेशन जितनी भी शेयर होल्डर की थी इनके पास, कंपनी के पास, उनके अप्रूवल के लिए भेजा, उन सभी शेयर होल्डर को ढूंढा, देखा कि किसके पास कितनी शेयर होल्डिंग है। उसके बाद जो इन्होंने डिलिस्टिंग का प्रपोजल रखा, इन्होंने वे में रखा, वो स्पेशल रेजोल्यूशन के थ्रू रखा, जिसमें पोस्टल बैलेट और ई वोटिंग के आधार पे रखा। मतलब कि सबने अपनी अपनी वोटिंग की कि इसको डिलिस्ट होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए, और प्राइजेस वाले उसी के बीच में डिस्कस हुए उनके, और जिसके थ्रू कंपनी ने पोस्टल बेल आउट नोटिस के थ्रू, ये ड्राफ्ट के थ्रू इस एक्स मतलब कि इस स्टेटमेंट पे आई कि कि ये डीलिस्टिंग के लिए अप्रूव हो जाए। तो इन्होंने स्पेशल रेजोल्यूशन रखा। पर अगर किसी भी कंपनी को डीलिस्ट करना हो तो मेरी नॉलेज में तो यही है कि कंपनी के पास कम से कम 90 परसेंट की शेयर होल्डिंग होनी चाहिए। इन्होंने तो ये इंटरनल किया, जो भी इनके इंटरनल ग्रुप्स है अदानी के, अदानी प्रॉपर्टीज़ बोलो चाहे अदानी ट्रांसमिशन बोलो, जिसकी भी शेयर होल्डिंग वगैरह पर है, हमारे को इससे लेना क्या, पर हमारे को ये लेना देना है कि ये पता होना चाहिए कि 90 परसेंट शेयर होल्डिंग कंपनी के प्रमोटर्स के पास होनी चाहिए किसी भी शेयर को डीलिस्ट करने के लिए। तो हम इसकी लेटेस्ट तो हमारे पास है नहीं अभी, अगर हम बात करें जून चल चुका है, मई तक की भी नहीं हमारे पास, हमारे पास जो अवेलेबल है वो है मार्च तक की। तो अप्रैल और मई में इन्होंने कितनी शेयर होल्डिंग खरीदी है, क्योंकि इनकी पहले की शेयर होल्डिंग की बात करें लगभग 46.64 परसेंट की है। एफ़ के पास तब तक 12.3 परसेंट का माल दिख रहा है। म्यूचुअल फंड बहुत कम है 0.92 नॉन इंस्टीट्यूशन हमारे जैसे इन्वेस्टर्स इसमें आते हैं 4.35 मतलब हमारा तो कोई फ़र्क पड़ने वाला नहीं पड़ेगा। तो एफ़ ने कितनी बेची है और हमने भी, हम में से भी कितनों ने बेची है और अदर डी जो इनके साथ अदर प्रमोटर्स है जिन्होंने इसमें रखा है। तो ऑलमोस्ट अगर इसको हम प्लस करें 35 और फोर्टी सिक्स के आसपास अगर हम इसकी बात करें तो ये हो चुका है आपका 81, 82 के आसपास इनकी लगभग प्रमोटर होल्डिंग है। लगभग आठ परसेंट का गैप बचा है जो इनके मई और जून मंथ में, मतलब मई ट्वेंटी नाइन तक बोल रहे हैं, मई ट्वेंटी नाइन तक बोल रहे हैं, मतलब यहाँ तक कहीं ना कहीं अपनी शेयर होल्डर अगर 90 परसेंट पहुँचाने में सक्सेसफुल रहे होंगे 90 परसेंट तक, तो कहीं ना कहीं आप ये बोल सकते हो कि ये डी लिस्टिंग इस प्राइस पे हमारे को देखता हुआ मिलने को मिल सकता है। सबसे पहले तो हमारे को यही इन्फॉर्मेशन कलेक्ट करनी पड़ेगी, जब भी ADANI POWER अपना शेयर होल्डिंग नया पैटर्न बताएगा कि किसके पास प्रमोटर्स के बाद कितनी शेयर होल्डिंग है और इनके अदर प्रमोटर की, इनको भी इन्होंने डेफिनेटली कहीं ना कहीं भेजा होगा कि शेयर होल्डर्स तो ये भी थे, मेजोरिटी इनके पास थी, तो लगभग thirty five percent second greatest highest share holding की अगर हम बात करें तो इनको डेफिनेटली भेजा होगा इन्होंने कि ये डिलिस्ट करना चाहते हैं। और जो इंटरनल है इनका कि किस प्राइस पे होगा, मई ट्वेंटी नाइन पे हो चुका है, तो उस टाइम तो सही में इस प्राइजेस तक था, पर ये जो लेट इन्फॉर्मेशन दे रहे हैं एनएसई और बीएसई को, कहीं ना कहीं हम जैसे रिटेल निवेशक इसमें अपने को फंसा हुआ पाएंगे। तो एज ऑफ now हमारे को ये सबसे पहले इसमें जब तक कंपनी अपनी शेयर होल्डिंग नहीं बताती कंपनी के पास क्या है, तो इसमें हम डिसीजन ले पाएंगे। एज ऑफ तक तब तो जिन्होंने इसमें निचले लेवल पे शेयर होल्डिंग ले रखी है कहीं ना कहीं थर्टी एट उनको बेटर अपॉर्चुनिटी एग्जिट करने को, एज पर अगर हम थर्टी थ्री की बात करें तो कहीं ना कहीं जिन्होंने तो लोअर लेवल पे रखा है वो तो 38 पे बेच सकते हैं, पर जिन्होंने हायर लेवल्स पे इससे शेयर पे पहले से बने कहीं ना कहीं वो इस शेयर में अब अपने को फंसा हुआ पा रहे हैं कि 38 पे बेच दे कि 33 पे बेचे। तो इसी का एक ही तरीका है इसका जानने का, हमारे को इसमें अभी बेच देगी नहीं कि हमारे को इसकी नई शेयर होल्डिंग पता करनी पड़ेगी कि ADANI POWER के पास 90 परसेंट अगर हो गई तो समझो 90 परसेंट अगर इनकी शेयर होल्डिंग अप्रूव हो चुकी है, मतलब इनके शेयर होल्डर मान चुके हैं, तो कहीं ना कहीं ये डिलिस्ट इस प्राइस पे हो जाएगा। क्योंकि अदर डीआईज को तो इन्होंने लगभग भेजा ही होगी ये क्वायरीज, और अब डिपेंड करता है एफ ने इसमें से कितना माल बेचा है नॉन इंस्टीट्यूशनल में से और म्यूचुअल फंड वालों ने कितना बेचा है और इन्होंने अपनी शेयर होल्डिंग कितनी बढ़ाई है, ये सब चीज़ें इस बातों पे मैटर करती है। वहीं अगर वन डे के चार्ट में हम देखें ADANI POWER को स्ट्रॉन्ग लुकआउट था, पॉजिटिव ट्रेंड में था, मार्केट साइड अच्छा बाउंस बैक ले रहा था, और वहीं आज भी देखें तो थर्टी एट पाँच पैसे पे बंद है, लगभग अपने ट्वेंटी एंड फिफ्टी डेज़ की ई एम एस के ऊपर ट्रेंड करता हुआ जा रहा है और कहीं ना कहीं पॉजिटिवनेस ही थी शेयर में कि ADANI POWER के बाकी भी अगर बात करें अदानी ग्रुप की तो अच्छे खासे बाकी सब शेयर भी अच्छे खासे रिटर्न्स दिए जा रहे हैं और इससे भी कहीं ना कहीं उम्मीदें थी, इसके भी अच्छा खासा बिजनेस था, पर कंपनी अब डीलिस्ट कर रही है तो अब फेयर प्राइजेस हमारे को क्या देखने को मिलेगी वही बात होगी। और वही बात देखेंगे आप ट्वेंटी फाइव पॉइंट नाइन पर सेवन परसेंट की डिलीवरीज आज इसमें उठाई गई है फिर से। तो अब ये डीलिस्टिंग किस तरह का मोड़ लेगी ये आने वाले दिनों में हमारे को खुलासा इसका डेफिनेटली देखने को मिलेगा, जो हमारे को शेयर होल्डिंग से ही पता लगेगा किसके पास कितनी शेयर होल्डिंग है, उसी के बेसिस पे इसकी डीलिस्टिंग प्राइस पे इसके अदर शेयर होल्डर्स एग्री होते हैं कि नहीं। कि कंपनी को 90% शेयर होल्डर्स को मनाना होता है, साफ लफ्ज़ों में ये बात है, 90% शेयर होल्डर्स को मनाना होता है और फिर वो बाकी 10% जिसमें हम ही आते हैं मोस्टली रिटेल निवेशक, उनको वो प्राइस पे ही वो शेयर एंड में मिलता है। तो दोस्तों वीडियो लगा informative, please support, subscribe the channel, like कीजिए वीडियो को, यार मोटिवेशन मिलता है। कमेंट सेक्शन में क्वेरी पूछिए, डेफिनेटली रिप्लाई करो, मेरा जॉब बनता है। And thank you for watching the video.